Hey everyone and once again welcome to WsCube Tech, myself Umar Taski. दोस्तों Affiliate Marketing के इस सीरीज में, इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं दो बहुत ही जबरदस्त कॉन्सेप्ट की या टर्मिनोलॉजीज की। वन is upsell, कि आखिर upsell क्या होता है, क्यों हमको इसकी जरूरत पड़ती है, Affiliate Marketing में कहाँ हम यूज करते हैं। Upsell फनल का भी नाम आपने सुना होगा तो उसको भी कवर करेंगे, upsell फनल क्या होती है एक्चुअली, राइट। उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हो दूसरा जो टर्म है वो है Downsell. Downsell क्या होता है, upsell और down-sell में क्या फर्क है और down-sell को किस तरीके से Affiliate Marketing में यूज किया जाता है, किन तरीकों से हम down-sell से बेनिफिट उठा सकते हैं, इन सारी चीजों को कवर करेंगे। और आखिर जब हम Affiliate Marketing की बात करते हैं जो कि बहुत ही सिंपल है, राइट। अगर हम Affiliate Marketing को फिर से समझना चाहें तो है क्या, हमारे पास कोई प्रोडक्ट है या सर्विस है जो हम ही कहीं से पिक करके लाएं, उसको हमारे पास जो भी अवेलेबल ट्रैफिक के सोर्सेज हैं उनको दिखा रहे हैं, वो लोग उससे इंटरेक्ट कर रहे हैं, वो हमारे प्रोडक्ट या सर्विस को ले रहे हैं, या जो, जो भी वेंडर है और प्रोडक्ट ओनर है उसके प्रोडक्ट या सर्विस को ले रहे हैं, और जब वो खरीद रहे हैं तो हमें कमीशन मिल रहा है। अब ये तो बड़ी सिंपल सी बात है, हमारे पास ट्रैफिक का सोर्स होना चाहिए, हम Affiliate Marketing कर सकते हैं। अब ये upsell और down-sell का कॉन्सेप्ट यहाँ बीच में कहां से आ गया और upsell और down-sell का क्या मतलब है, राइट। तो गाइज ये सारा जो खेल है ना, ये है ज्यादा से ज्यादा पैसा बटोरने का, ज्यादा से ज्यादा cart value बनाने का। यहां पर आप देख सकते हो जैसे मैंने लिखा हुआ है कि पूरा का पूरा जो कॉन्सेप्ट है ना, ये इस बात पे डिपेंड करता है कि आपकी जो एवरेज cart value है वो आप किसी तरीके से इंक्रीज कर दो। अब एवरेज cart value का क्या मतलब है, लेट से आपके पास कोई प्रोडक्ट है या कोई सर्विस है, ठीक है, जिसको आप सेल कर रहे हो और कोई जो बायर है वो आता है और वो हंड्रेड डॉलर का आपका प्रोडक्ट या सर्विस जो है वो पिक करता है, ठीक है। तो वो जब हंड्रेड डॉलर का प्रोडक्ट या सर्विस पिक करेगा तो ये हंड्रेड डॉलर का प्रोडक्ट उसके कार्ट में ऐड हो जाएगा, right. If this is the cart, तो उसके अंदर ये हंड्रेड डॉलर का प्रोडक्ट या सर्विस ऐड हो जाएगा। अब इस कार्ट की वैल्यू कितनी है, हंड्रेड डॉलर, राइट। यहां से अगर वो यूजर चेकआउट करता है या वो बंदा चेकआउट करता है तो एक्चुअली क्या होगा, आपके पास कितने आएंगे, सौ डॉलर। यहीं पर अगर मैं कुछ जुगाड़ लगा दूं और यहां पर मैं इसको डेढ़ सौ डॉलर कर दूं या मैं इसको दो सौ डॉलर कर दूं, तो मैं क्या कर रहा हूं, अपना ही तो फायदा कर रहा हूं, राइट। तो जो भी लोग हमारे प्रोडक्ट या सर्विस को लेने आ रहे हैं और उनकी जो cart value पहले हंड्रेड थी, कैसे मैं उसकी एवरेज cart value जो है इसको इंक्रीज करूं, डेढ़ सौ तक ले जाऊं, दो सौ डॉलर तक ले जाऊं। This is basically the reason why we are studying upsell and downsell. क्यों हम इसको स्टडी कर रहे हैं, ये इसके पीछे का रीजन है। तो पहली बात तो क्लियर हो गई कि जहां पर भी upsell और down-sell के कॉन्सेप्ट्स आएंगे, जहां पर भी upsell और down-sell का नाम आएगा, इसका मतलब क्या है? इसका सीधा सा मतलब है कि हम लोग जो हमारे एवरेज cart value है इसको इंक्रीज करने की कोशिश कर रहे हैं। आगे बढ़ते हैं, यहां पर अगर आप देखो तो पूरी फनल आपको दिख रही है, ठीक है, कि आखिर ये upsell और down-sell किस तरीके से काम करता है। तो ये हमारा मेन प्रोडक्ट है, ठीक है, जो, जो मान लेते हैं कि सौ डॉलर का था हमारा मेन प्रोडक्ट। अब हम यूजर्स को लेकर आ रहे हैं इस मेन प्रोडक्ट के ऊपर, ये अलग-अलग हमारे यूजर्स हैं, these are coming to our main product. Main product के ऊपर ये हमारे आ रहे हैं, या हम इसको बोलते हैं फ्रंट एंड ऑफर, ठीक है। तो ये हमारा सबसे पहले दिखने वाला ऑफर है कि भाई ये पेन है, देखो ये पेन है सौ डॉलर का है, ले लो भाई, सौ डॉलर का है नहीं ये, बट मैं बोल रहा हूँ कि जैसे ये पेन है सौ डॉलर का है, ले लो। तो ये क्या हुआ, ये हमारा फ्रंट एंड ऑफर हुआ, या हमारा मेन प्रोडक्ट हुआ, राइट।
तो वो जब मेन प्रोडक्ट को ऐड टू कार्ट करेगा, राइट, या वो जब उस पेज के ऊपर होगा तभी हम उसे upsell करने की कोशिश करेंगे। upsell करने की कोशिश क्या मतलब कि भाई देखो ये पेन तो सौ डॉलर का है, इसके अंदर पांच फीचर थे, अब मैं आपको एक और पेन दिखा रहा हूं, ये ये जो है एक सौ बीस डॉलर का है, ठीक है। ये जो दूसरा वाला पेन है हमारा ये एक सौ बीस डॉलर का है, आप इसको ले सकते हो, ठीक है। या आप चाहो तो सौ डॉलर के साथ साथ आप इस चीज को भी ले सकते हो। तो इस तरीके से हम एक्चुअली कर क्या रहे हैं, हम जो हमारे कार्ट की वैल्यू है ना उसको इंक्रीज कर रहे हैं। तो अब जब हम उसे upsell करना चाहेंगे, यहां पर जब हम उसे upsell करेंगे तो दो चीजें होंगी, या तो वो प्रोडक्ट को खरीदेगा, ठीक है, या तो वो प्रोडक्ट को खरीद के आगे बढ़ेगा, या वो प्रोडक्ट को नहीं खरीदेगा, फाइन। तो अगर वो प्रोडक्ट को नहीं खरीदता है तो हम उसे डाउन सेल का ऑफर देते हैं। अब डाउन सेल का ऑफर का क्या मतलब है, देखो डाउन सेल ऑफर का मतलब ये होता है कि लेट से ये हमारा मेन प्रोडक्ट था दस डॉलर का, उसके बाद हमने उसे एक upsell प्रोडक्ट और दिखाया पांच डॉलर का, ठीक है, बट वो नहीं खरीदता है उसका। तो हम क्या कहते हैं कि देखो ये दस डॉलर का तो तुम पेन ले ही रहे हो, ये पांच डॉलर का तुम एडिशनल या जो हमारा upsell वाला ऑफर था इसको ठुकरा रहे हो, तो मैं क्या करता हूं तुम्हें एक तीन डॉलर का प्रोडक्ट दिखा देता हूं। तो मैंने उसको उसकी वैल्यू कम करी और उसको तीन डॉलर का प्रोडक्ट यहां पे मैंने दिखा दिया। तो this is basically called as down selling. नीचे लेकर आ रहे हैं ना उसे, पहले कितना था फाइव, पहले अगर आप देखो तो फाइव डॉलर्स का प्रोडक्ट ये ये वाला मान लेते हैं हम, this one was dollar five product, ये फाइव डॉलर का प्रोडक्ट था। अब मैंने क्या किया, प्राइस को डिक्रीज मार दिया, नीचे मार दिया, तो डाउन सेल ऑफर है। तो चांसेस क्या है कि हो सकता है वो अभी पंद्रह डॉलर ना खर्च करना चाह रहा हो, ये तो लेना चाह रहा है, पांच आप और चिपकाना चाह रहे थे उसको तो वो नहीं करना चाह रहे, तो तीन ले लो भाई, तीन नहीं जो भी आपको यहाँ पर रखना है, मतलब दो डॉलर का रखना है, ढाई डॉलर का रखना है, कॉन्सेप्ट समझ लो भाई कि upsell का क्या मतलब है और डाउन सेल का मतलब क्या है, ये जरूरी है, फाइन। यहां पर हमने मेन प्रोडक्ट दिखाया, ठीक है, वो तो वो लेने को तैयार हो गया, upsell भी चिपकाना चाह रहे थे उसको, उसने नहीं लिया, तो यहां पर हमारे सामने फनल में डाउन सेल का भी ऑफर है, ठीक है। डाउन सेल भी नहीं लेता है कोई बात नहीं, इसको लेकर आगे बढ़ जाए, thank you page कर देंगे मेन प्रोडक्ट की डिटेल्स के साथ, वो उसको ले लेता है। डाउन सेल अगर के ऊपर जाता है तो ये दोनों ऐड हो जाएंगे, ठीक है, डाउन सेल के साथ अगर जाता है तो ये दोनों ऐड हो जाएंगे, ठीक है। लेट से इनको उसी तरीके से हम लोग थोड़ा सा क्वांटिफाई कर देते हैं, डॉलर टू इसको लिख देते हैं, डॉलर टेन इसको लिख देते हैं, तो यहां बन जाएंगे हमारे डॉलर ट्वेल्व। तो जो दस डॉलर में काम हो रहा था वो अब हम खींच पकड़ के बारह डॉलर तक ले आए। यहां पर जो हमारा upsell का प्रोडक्ट है पांच डॉलर का था, तो यहां पर हो रहा है पंद्रह डॉलर, ठीक है। और यहां पर अगर नहीं कुछ भी भाई मान ही नहीं रहा है किसी तरीके से, तो भाई अपनी मजबूरी है, दस डॉलर पे ही बेच लो, क्या प्रॉब्लम है, ठीक है। तो दस डॉलर पे ही बेच लिया भाई, कुछ तो आए। तो यहां पर आप देख रहे हो इन केसेस में क्या हो रहा है कि चांसेस हैं, अगर हम प्रोबेबिलिटी भी लगाएं तो कुछ तो हम मानेंगे ना, चांसेस हैं अगर हमारी फनल इस तरीके से बनी हुई होगी, राइट। तो कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा आपको कि मैं क्या समझाने की कोशिश कर रहा था आपको, और ये डाउन सेल और upsell क्यों इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और ये केवल आप Affiliate Marketing में ही नहीं है, कहीं पर भी मार्केटिंग के कॉन्सेप्ट की बात करें ना, कुछ बेचने निकलोगे ना तो upsell और डाउन सेल तो रहेगा ही। एक और एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे upsell और डाउन सेल की हम लोग बात कर रहे हैं। जैसे आप मोबाइल लेने जाते हो, राइट, आपने सोचा चार चौंसठ मोबाइल ले लेंगे, मतलब चार जीबी वाला और चौंसठ मेमोरी वाला जो है आप मोबाइल लेने निकले हुए हो, ठीक है। मार्केट में जाते हो, शॉपकीपर के पास जाते हो, तो जो उनका सेल्स पर्सन है वो क्या बोलता है कि चार चौंसठ छोड़िए सर, ये बारह हजार रुपए का है, ये छह चौंसठ ले लीजिए, छह एक सौ अट्ठाईस ले लीजिए, चौदह हजार का। तो एक्चुअली हो क्या रहा है यहाँ पर, ये जो आपके सामने मोबाइल था, ठीक है, जो मोबाइल था जिसकी जो फीचर्स की अगर हम बात करें, चार चौंसठ वाला मोबाइल वो आपको कितने का दे रहा था, लेट से बारह हजार रुपए का वो आपको दे रहा था, ठीक है। उसके बाद वो आपसे बोलता है छह एक सौ अट्ठाईस वाला मोबाइल ले लो भाई, क्या दिक्कत की बात है, चौदह हजार पांच सौ, मतलब पच्चीस सौ रुपए ही तो आपके बढ़ रहे हैं, ठीक है। तो अगर दिन भर में वो पांच मोबाइल ऐसे बेच देता है जहां पच्चीस सौ रुपए की बात हो रही है, तो भाई बारह हजार पांच सौ रुपए तो उसने अपने मालिक को कमा के दे दिए ना, सेल्स पर्सन ने, मतलब कमा के नहीं कहेंगे बल्कि और एवरेज जो उसकी वैल्यू थी उसको इंक्रीज कर दिया। बंदा लेने आया था बारह हजार रुपए के फोन, ऐसे बहुत सारे लोग थे जो बारह हजार रुपए के फोन लेने आए थे, समझा बुझा के उसको किसी तरीके से चौदह हजार पांच सौ रुपए में चिपका दे रहा है या बेच दे रहा है। भाई चिपकाने से आप इसको मतलब समझिएगा कि चिपका ही दे रहा है, मतलब बेच रहा है, ठीक है। पच्चीस सौ यहां पर मैंने लिखा हुआ था, राइट। तो अब आप देख रहे हो यहां पर कि जो पच्चीस सौ का वो cart value जो इंक्रीज करके दे रहा है उनको पच्चीस सौ की, उसके हिसाब से देखें तो बारह हजार पांच सौ की पूरे दिन में cart value वो इंक्रीज करके दे रहा है। तो फायदा किसका हो रहा है, बिजनेस का ही तो फायदा हो रहा है। तो क्या upsell नॉर्मली आप नहीं देखते हो, होते ही होता है upsell, है ना, क्रॉस सेल भी होता है, उसकी हम बाद में बात करेंगे, बट यहां पर ये चीजें समझानी जरूरत थी। और एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज इस फनल में जो थी वो थी ये डाउन सेल वाली, ठीक है, कि upsell से अगर आप चूक रहे हो तो आप डाउन सेल करके भी बेसिकली upsell कर रहे हो, बट आपकी cart value उतनी ज्यादा इंक्रीज नहीं हो रही है, कोई बात नहीं, बट इंक्रीज तो हो रही है ना। तो I believe concept समझ में आ गया होगा कि upsell और down sell कितना इंपॉर्टेंट है, केवल केवल affiliate marketing में भी नहीं, कहीं पर भी आप इस चीज को लगा सकते हो। इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then good bye.